So hello and welcome back दोस्तों, A2b2 study की यूट्यूब चैनल पर मैं रंजीत केसरी आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, जैसा कि आपको पता होगा, यूपी polytechnic एंट्रेंस एग्ज़ाम 2023 की काउंसलिंग की प्रक्रिया एक बार फिर से स्टार्ट कर दी गई है। ये काउंसलिंग की प्रक्रिया केवल डी फार्मेसी यानी ग्रुप ई वन और ग्रुप ई टू के छात्र छात्राओं के लिए ही स्टार्ट करी गई है। इस काउंसलिंग में वे सभी छात्र छात्राएं भाग ले पाएंगे जो कि 2023 में पॉलिटेक्निक का एंट्रेंस एग्ज़ाम दिए हुए थे और किसी कारणवश वो अभी तक पॉलिटेक्निक के लिए डी फार्मेसी में एडमिशन नहीं ले पाए थे, तो केवल उन्हीं बच्चों का इस काउंसलिंग में प्रतिभाग ले पाना संभव है। चलिए इसकी पूरी जानकारी आज की वीडियो में आपको दिया जाएगा कि कौन बच्चे इसमें भाग ले पाएंगे, कैसे आवेदन करना है, कैसे कॉलेज को चूज करना है, कंप्लीट जानकारी आपको इस वीडियो में देखने को मिलने वाली है और क्या-क्या इसका डेट होने वाला है। चलिए आपको स्टार्ट करते हैं और वन बाय वन सब कुछ बताते हैं। यहाँ पर देखिए, जब आप jeecup की ऑफिशियली वेबसाइट पर आएंगे तो यहाँ वेबसाइट पर आने पर आपको यहाँ पे दिखेगा लेटेस्ट न्यूज़, यहाँ पे आपको शो हो रहा होगा सबसे ऊपर ही। इसकी ऑफिशियली वेबसाइट जो है वो है jeecup dot N I C dot in, ठीक है। तो यहाँ पर वेबसाइट पर आएंगे तो यहाँ पर दिख रहा है special round choice filling of jeecup pharmacy counselling 2023 has been started. इसके बारे में अगर आप चैनल पर पहले ही जुड़े हुए हैं तो आपको इसके बारे में पहले से ही हमने जानकारी देते हुए आए हैं। यहाँ पर आपको नीचे स्क्रॉल करना है। जब आप यहाँ पे नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा क्या, all those candidate who document has been verified successfully and failed to pay the balance admission fee previously now eligible to pay admission fee from 14/12/2023 to 26/12/2023। यानी जो बच्चे चाहे कोई भी कोर्स रहा हो पॉलिटेक्निक का, अगर आप एडमिशन ले चुके थे या फिर आप काउंसलिंग कराने के बाद फीस पेमेंट नहीं कर पाए थे, तो वो सभी बच्चे जो है 26 दिसंबर तक, ठीक है, आज से 26 दिसंबर तक आप फीस पेमेंट करके अपना एडमिशन कंफर्म कर सकते हैं। अ, फीस पेमेंट कैसे करना है तो आप अपनी प्रोफाइल को लॉगिन करेंगे, अपना एप्लीकेशन नंबर jeecup का और पासवर्ड डाल करके अपनी प्रोफाइल को लॉगिन करेंगे। आपको चले जाना है jeecup की ऑफिशियली वेबसाइट पर। ऑफिशियली वेबसाइट पर आने के बाद जब आप यहाँ पे नीचे देखेंगे तो आपको दिखेगा pay balance admission fee only for eligible candidate. जब आप अपनी प्रोफाइल पर लॉगिन करेंगे, यहाँ पर आके इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपका एप्लीकेशन नंबर और पासवर्ड आपसे मांगा जाएगा। जैसे ही आप एप्लीकेशन नंबर और पासवर्ड डाल करके सबमिट करते हैं तो आप चले जाएंगे उसी अपने प्रोफाइल पर। वहाँ पर आपको एडमिशन फ़ी जितना पेड करना होगा वो आपको वहाँ पर शो होगा। जैसे ही आप फीस पेमेंट कर देते हैं आपका एडमिशन कंफर्म हो जाएगा और आपको उसी कॉलेज में जा कर के अपना जो है एडमिशन का जो बाकी प्रक्रिया होगी, एग्जामिनेशन फॉर्म वगैरह जो है वो भर लेना है, ठीक है, ये प्रोसेस हो जाएगा। अब यहाँ पे हम आज बात करने वाले हैं कि डी फार्मेसी की जो काउंसलिंग जो है, जिसको कि स्पेशल राउंड की काउंसलिंग कही जा रही है, तो इसमें आपको choice filling कैसे करनी है या फिर बाकी डिटेल कैसे होनी है, ठीक है।
यहाँ पे आपको सबसे ऊपर दिख रहा होगा कैंडिडेट एक्टिविटी बोर्ड फार्मेसी। यहाँ पर click here to special round choice filling for jeecup pharmacy counselling 2023। चलिए इस पर हम आपको क्लिक करने से पहले इसका पूरा शेड्यूल दिखा देते हैं। शेड्यूल आपको यहाँ पे नीचे दिख जाएगा, फार्मेसी स्पेशल काउंसलिंग शेड्यूल, इस पर हम क्लिक कर लेते हैं। देखिए जैसे यहाँ पे इस पर क्लिक करेंगे तो आपको इसका जो नोटिस होगा वो ओपन हो जाएगा। जैसे ही आप शेड्यूल पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको मोबाइल स्क्रीन पर दिख रहा होगा माननीय उच्च न्यायालय इलाहाबाद खंडपीठ लखनऊ के आदेश के अनुपालन में फार्मेसी संस्थाओं में प्रवेश हेतु अतिरिक्त या फिर विशेष काउंसलिंग का शेड्यूल जो है आपको देखने को यहाँ पे मिल रहा है। इसके बारे में आपको जानकारी पिछली वीडियो में हमने दी थी कि क्यों काउंसलिंग एक बार फिर से कराई जा रही है, तो आप पिछली वीडियो को देख सकते हैं, आपको उसकी लिंक भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। यहाँ पर आपको दिखा दे तो choice filling जो है आपका आज से स्टार्ट हो रहा है, यानी choice filling of for all candidates for qualified candidate, यानी जिन्होंने इंट्रेंस एग्जाम दिया था यूपी और अदर स्टेट के जो बच्चे होंगे सभी के लिए ये लागू होगा। अगर आपने इंट्रेंस एग्जाम दिया था 2023 में फार्मेसी का और अगर आप क्वालिफाइड थे, क्वालिफाइड का मतलब आप एलिजिबल होना चाहिए आपके काउंसलिंग के लिए, ठीक है, तो आप 16 से लेकर के 18 दिसंबर तक, यानी 16, 17 और 18, इन तीन दिनों तक, आज का डेट तो आपका बीत ही चुका है क्योंकि देर रात यहाँ पे शेड्यूल जारी किया गया है, लेकिन आप कल परसों दो दिनों तक choice filling जो है वो कर पाएंगे। choice filling के बाद अठारह तक आप choice filling करेंगे, ठीक 19 दिसंबर को आपका जो फर्स्ट राउंड का, यानी एक ही राउंड आपका हो ही रहा है, तो आपका सीट अलॉटमेंट है जो आ जाएगा, यानी आपको कौन सा कॉलेज मिला है कौन सा नहीं मिला है वो आपको अलॉटमेंट रिजल्ट यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। अब इसके बाद online freeze all candidate and online fees deposit for seat acceptance fee, यानी जैसे ही आप आपको कॉलेज अलॉट होगा ना, सीट अलॉटमेंट उन्नीस को उन्नीस को आपका सीट अलॉटमेंट होगा, आप केवल अपना रिजल्ट देख पाएंगे, कुछ कर नहीं पाएंगे। लेकिन आने वाले 20 दिसंबर से लेकर के 23 दिसंबर के बीच में आपको ऑनलाइन फीस पेमेंट करना होगा। फीस जो पेड जो होगा वो आपका होगा बत्तीस सौ पचास रुपये। ये फीस आप जैसे ही पेड करेंगे तो आप जो है आपका वो जो कॉलेज जो मिला हुआ है, जो अलॉट हुआ हुआ है, वो कॉलेज आपका लॉक्ड हो जाएगा, फ्रीज हो जाएगा। फ्रीज होने के बाद जो काम करना है वो है आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का। आप अपने ज़िले में, आप जिस भी ज़िले में जाते हैं, वो जिस भी ज़िले में गवर्नमेंट कॉलेज है पॉलिटेक्निक का, उसमें जा कर के आप अपना जो है हेल्प सेंटर जो चूज करना है चूज कर सकते हैं और आके वहाँ पर के अपना डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन आपको करा लेना है। 20 से लेकर के 23 यानी तीन दिनों तक आपको मौका दिया जा रहा है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराने के बाद जैसे ही आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो जाता है तो आप अगर कॉलेज चूज कर चुके हैं, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन आप करा चुके हैं, तो आपको जो है फीस पेमेंट करना है। जो भी आपके कॉलेज का फ़ी होगा ना, वो केवल फ्रीज कैंडिडेट के लिए जिन्होंने कॉलेज को लॉक कर दिया है, ठीक है। तो आपको 20 से लेकर के 26 तक, यानी मात्र 6 दिनों का समय दिया जा रहा है, आपको फीस पेमेंट कर देना है। ऑनलाइन जो भी फीस होगा कॉलेज का वो आपको पेड कर लेना है। अच्छा, फीस पेमेंट करने के बाद अगर कोई बच्चा कहता है कि सर मुझे तो एडमिशन तो ले लिया हमने लेकिन अभी मुझे नहीं करना है, तो क्या करना है, आप एडमिटेड सीट विड्रॉल का ऑप्शन चूज कर सकते हैं और 27 केवल एक दिन का समय दिया जा रहा है। 27 दिसंबर को आप सीट विड्रॉल चूज कर सकते हैं और आपका जो भी कॉलेज में फ़ीस पेमेंट किए होंगे या फिर ऑनलाइन जो आपने बत्तीस सौ पचास पेड किया होगा, इंक्लूड करके पूरा पैसा जो है आपका वापस कर दिया जाएगा आपके बैंक अकाउंट में। हाँ, ये ध्यान रखेंगे कि जब आप फीस पेमेंट कर रहे हैं तो अपना बैंक डिटेल जो है वो बिल्कुल सही और सटीक भरें, क्योंकि उस कंडीशन में आपका पैसा रिटर्न करना चाहेंगे तो रिटर्न हो जाएगा। कोई अगर उसमें गलती हुई, आईएफएससी कोड, अकाउंट नंबर में कोई त्रुटि हुई तो पैसा किसी भी हालत में नहीं वापस किया जाएगा। ये शेड्यूल में पूरी लिखा गया था, ठीक है। इसके बाद जब आपका एडमिशन कंफर्म हो जाता है, reporting of all candidate in their allotted polytechnic, यानी आपको जो भी कॉलेज अलॉट हो चुका है आपको अपने polytechnic कॉलेज में जा कर के विजिट करना है। यहाँ पे ये बताना है कि सर मुझे फीस पेमेंट हमने किया है और स्पेशल राउंड में हमारा एडमिशन हुआ है। कॉलेज में जा कर के जो बाकी की काम करना होगा वो कर लेंगे। 30 तक आपको पहुंच जाना है अपने कॉलेज में, यानी आपको इसी साल के अंतिम तक दिसंबर 30 तक आपको कॉलेज में पहुंच जाना है। यहाँ पे बात करी जा रही है कमेंसमेंट ऑफ क्लासेज, यानी आपकी क्लासेस कब से चलेंगी जो बच्चे अभी एडमिशन ले रहे हैं, तो 1 जनवरी से लेकर के यानी नए साल से आपकी क्लासेस जो है वो स्टार्ट कर दी जाएंगी, ठीक है। और एग्जाम की बात करें तो एग्जाम आपका जब भी होगा आपको बताया जाएगा, जो भी इन्फॉर्मेशन आती है आपको उसकी जानकारी दी जाएगी। तो ये पूरा प्रोसेस हुआ आपके काउंसलिंग के लिए choice filling करने का। चलिए आपको आगे बताते हैं कि choice filling kaise करनी है। दोस्तों choice filling की वीडियो आपको नेक्स्ट वीडियो में हम देते हैं, क्योंकि ये वीडियो आपकी जानकारी के लिए था। तो आज का डेट, डेट तो है पूरा बीत चुका है। कल की मॉर्निंग में आपको इसकी वीडियो हम दे देंगे कि choice filling kaise करनी है, कॉलेज कैसे चूज़ करना है। जो भी बच्चे इच्छुक होंगे choice filling कराना चाहते हैं, काउंसलिंग हमारे द्वारा कराना चाहते हैं, तो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारी टेलीग्राम चैनल का जो है लिंक मिल जाएगा, ठीक है। आप उसको ज्वाइन कर लीजिएगा। वहाँ पर हमने एक मैसेज पिन कर रखा है और कॉन्टैक्ट डिटेल भी दे दिया है। आप हमें वहाँ पर कांटेक्ट करिए, अपना जो भी डिटेल है, एप्लीकेशन नंबर, पासवर्ड वगैरह, ठीक है, सेंड कर दीजिएगा। आपकी पूरी काउंसलिंग जो है हम कर देंगे। अगर आप जो भी कॉलेज में एडमिशन लेना चाहते हैं आपकी कंप्लीट वहाँ पे जो है सहायता की जाएगी अगर आप एडमिशन लेना चाहते हैं तो। चलिए वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं और ऐसी ही इन्फॉर्मेशन के लिए अगर चैनल पर पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। Thank you.